तो गाई जी यार एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारी वीडियो पे और ये एकसिडेंट कहां पर हुआ है और कौन सी रोड है वो सब मैं आपको बताऊंगा आप मेरे साथ वीडियो के लास्तक बने रही है पहले तो आप यह देख लिए यह गाली कौन सी है और यह ट्रा यह लोड है और काफी सारा अनार जो नीचे भी भिखरा पड़ा हुआ है तो यह साइड गाड़ी अनार वाली जो थी रोड के किनारे खड़ी होगी या ट्राले वाले ने जो है इसको टक्कर मारी आ करके और इसके ड्राइवर से भी हम बात करने के कोशिश करी थी लेकिन इ पतानी कहां पर थे और उन्हें चोट आई या नहीं आई इसके बारे में मालूम नहीं चल सका क्योंकि वो यहां थे नहीं और किनारे गाड़ी खड़ी थी बिल्कुल और कंटेनर ने टक्कर मारी पीछे से आगर के तो देखिए गाड़ी जो इसकी रेलिंग होती किनारे की एकस्प्रस वेकी वो तोड़ करके गाड़ी ऊपर चल गई है और दोनों ही गाड़ी हो में बहुत ज्यादा नुक्सान हुआ है और जो ट्राला है इसका पूरा केविन खतम हो गया है देखिए क्या हलत हो यह केविन की और जो डी सियम है इसका पीछे की बाड़ी जो भीशट टककर उबमारी थी आकर के शायद इसी वजए से इसकी बाड़ी खराब हो गई है और एक यूपी 80 नमबर की गाड़ी है और एक आरजे नमबर की गाड़ी है तो नमबर आपको पूरा दिखाई दे रहा है और किसकी गाड़ी है यह तो नहीं पता चल सका और यह हम जब आगरा से निकले हैं तो यह गाड़ी हम को हम आगरा से लखनों की तरफ जब चले है तो आगरा से करीब 25 किलो मीटर निकलने के बाद में यह एकसिडेंट हमें देखनों को मिला और तब हमने इसकी वीडियो बनाई है और काफी भीचण आसा देखिए कि केविन की क् बहुं ग़ी है और हला कि इसके माल बचा होगा शायद लेकिन ड्राइबर का जो है मेरे खाल तो इसका ड्राइबर भी बच गया होगा जो लेकिन कंडेक्टर के चोट-ट लग गही होगी काफी करोकि पीछे का इसका गया हुआ है तो देख करके केबल अनुमानी लगाया जास क्योंकि यहां पर DCM का ड्राइवर तो था लेकिन इस ट्राले का ड्राइवर यहां पर नहीं था कंटेनर जो है इसे घोड़ा भी बोलते हैं बहुत सी भाशा में तो वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके बताईएगा और चैनल पना हो तो सब्सक्राइब करिएगा